हाय फ्रेंड्स, कैसे आप सब? मैं हूं प्रतीक और आप देख रहे हैं Trading Topper. आज हम बात करने वाले दीपक नाइट्रेट के बारे में। आज हम इसका डिटेल टेक्निकल और फंडामेंटल दोनों एनालिसिस करने वाले हैं, तो शुरू करते हैं। तो इस कंपनी का हम पहले fundamental analysis कर लेते हैं। तो इस कंपनी का जो मार्केट है 32,400 करोड़ से भी ज़्यादा का मार्केट कैप है, तो बहुत ही बढ़िया मार्केट कैप है। स्टॉक पी 33 का है, इंडस्ट्री स्टॉक पी से कंपेयर करें इंडस्ट्री स्टॉक पी 26 का है, तो इंडस्ट्री स्टॉक पी से इसका स्टॉक पी जो है वो आगे बढ़ चुका है। इसके हिसाब से इसकी शेयर प्राइस जो वो आगे बढ़ चुकी है। बुक वैल्यू 172 है, तो बुक वैल्यू के हिसाब से इसकी शेयर प्राइस जो बहुत ही आगे जा चुकी है। तो नेक्स्ट लेवल इसकी बुक वैल्यू और करंट प्राइस जो है कंपेयर करना बहुत ही मुश्किल है। इसके साथ ये कंपनी जो है डिविडेंड भी देती है। इसका जो डिविडेंड यील्ड रेशियो है वो 0.19% का डिविडेंड यील्ड रेशियो है। इसी के साथ आर सी चेक करो तो आर सी 39 का आर सी है, बहुत ही बढ़िया आर सी। आर ओ ई भी, आर सी और आर ओ ई दोनों ही 39 के यहाँ पे चल रहे हैं, तो बहुत ही बढ़िया आर सी और आर ओ कंपनी हमें दे रही है। तो ये एक अच्छी बात है कि कंपनी के आर सी और आर ओ ई बहुत ही बढ़िया चल रहे हैं। इसी के साथ इस कंपनी पे जो कर्जा भी है, डेट भी है, 590 करोड़ का जो इस पर कर्जा है। तो ये एक देखने वाली बात है, लेकिन ज़्यादा कर्जा नहीं है तो हम इसे नज़रअंदाज कर सकते हैं। इस कंपनी का जो बिजनेस है वो केमिकल इंडस्ट्री में ये बिजनेस करती है। 80% इनका जो मार्केट है वो सोडियम नाइट्रेट से बनता है। इनका जो 80% मार्केट शेयर वो सोडियम नाइट्रेट का है। ये इसके साथ ये basic chemicals, fine speciality chemicals, इससे बहुत ही फिनॉल, एसीटोन, ये से बहुत ही केमिकल के साथ इनका जो है बिजनेस है। तो इनका बिजनेस जो है अच्छा खासा चल रहा है अभी भी। अगर इसकी प्रॉफिट को देखें, इसी के साथ ये कंपनी जो है अपना डेप्ट रिड्यूस करने की कोशिश में लगी हुई है। इन्होंने अपना डेप्ट जो है वो थोड़ा सा रिड्यूस भी कर लिया है। इसी के साथ मार्केट कैप के हिसाब से ये कंपनी जो फोर्थ नंबर पर रैंक करती है इनकी इंडस्ट्री में, केमिकल इंडस्ट्री में इनका जो है फोर्थ नंबर पर रैंक आता है मार्केट कैप के हिसाब से। प्रॉफिट्स को चेक करें तो 303 करोड़ का इसने जो प्रॉफिट बनाया जून में, तो प्रॉफिट जो है बहुत ही बढ़िया बना दिया है। 300 का आंकड़ा इसने पार कर दिया है पहली बार। पहला था 290, 270, 170, 99, ऐसा प्रॉफिट करते करते अभी ये ऑल टाइम हाई पे प्रॉफिट जो है पहुंच चुका है। अगर हम इसके सेल्स को देखें तो सेल्स भी ऑल टाइम हाई पे पहुंच चुकी है। 1500 करोड़ की, 1500 की सेल्स है, 303 करोड़ का इनका जो प्रॉफिट बन गया है। सालाना प्रॉफिट चेक करो तो सालाना प्रॉफिट 979 करोड़ का बना है। पहले जो था 776 का था, तो उसको ब्रेक करते हुए ये भी ऑल टाइम हाई पे टीटीएम का प्रॉफिट चेक कर रहे हैं तो 979 का प्रॉफिट जो है इन्होंने बना दिया है। तो ये हमारे लिए एक अच्छी बात है। पिछले 2015 में 53 था, 53 से इन्होंने 900 तक का सफ़र पार कर दिया है। ऐसे ही चलता रहा तो अगली बार ये 1000 का आंकड़ा भी पार कर देंगे। तो हमारे लिए एक अच्छी बात है। इसकी अगर सेल्स चेक करें तो 5000 का आंकड़ा सेल्स में इसमें पार कर दिया है। पहला जो था 4000 का था, अभी जो है 5000 का आंकड़ा इन्होंने पार कर दिया है। तो ये हमारे लिए एक अच्छी बात है। कंपनी की सेल्स बढ़ रही है, प्रॉफिट बढ़ रहे हैं, तो शेयर प्राइस भी और आगे जा सकती है।
अगर एसेट्स चेक करें तो three thousand five hundred and sixty seven के एसेट्स हैं। तो एसेट्स भी अच्छे खासे चल रहे हैं। कैश फ्लो चेक करें तो सेवन का कैश फ्लो इनका जो है अब भी चल रहा है। प्रोमोटर्स के पास 45 परसेंट शेयर है, एफ I के पास 11 परसेंट शेयर है, डी I के पास 10 परसेंट शेयर है, पब्लिक के पास जो है 32 परसेंट शेयर है। तो प्रोमोटर्स के पास देखें तो प्रोमोटर्स के पास पहले 44.63 परसेंट शेयर थे, अब भी जो है 45.69, तो 1 परसेंट की इन्होंने अपनी हिस्सेदारी जो है वो बढ़ा दी है। तो ये एक पॉजिटिव बात है, प्रोमोटर्स जो अपने शेयर्स जो है वो बढ़ा रहे हैं। इसका मतलब ये होता है कि प्रोमोटर्स को कंपनी पर भरोसा है, प्रोमोटर्स जो है फ्यूचर में कंपनी की ग्रोथ जो है और भी देख रहे हैं। तो प्रोमोटर्स अगर कंपनी का फ्यूचर अच्छा देख रहे हैं तो हमारे लिए एक अच्छी बात है, कंपनी का जो फ्यूचर है और भी अच्छा हो सकता है। इसी के साथ कंपनी अगर प्रेजेंट में देखे तो प्रॉफिट जो है बहुत ही बढ़िया अच्छे खासे कर रही है। तो फंडामेंटल कंपनी में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है सिवाय इसकी प्राइस के। तो बुक वैल्यू और स्टॉक पी दोनों के हिसाब से इसकी शेयर प्राइस है वो ज़्यादा आगे जा चुकी है। इसी के साथ अगर हम technical analysis पे आ जाते हैं तो ये है इसका टेक्निकल चार्ट। अच्छी खासी बढ़त इसमें जो है आप देख सकते हैं किस तरह से इसमें बढ़त हो रही है। लगभग ये शेयर जो है 500 से लेकर 2020 में था 500 पे, अभी जो चल रहा है वो 2300 पे चल रहा है। तो आप देख सकते हैं किस तरह से ये शेयर जो लगातार बढ़ता हुआ जा रहा है। अगर हम देखें तो 2019 से अगर चेक करें तो इसने कितना हमें प्रॉफिट दिया है वो भी हम देख लेते हैं। तो किसनी इसमें कितनी बढ़त आ चुकी है 2019 से। तो 2019 में ये 200 पे हुआ करता था, अभी जो ये चल रहा है उस वैल्यू का अगर देखें तो 1000 परसेंट की इसने जो प्रॉफिट हमें दिया है। जिसने भी इसे one two zero one nine में ख़रीदा था तो अभी इसका प्राइस जो है two two thousand and three hundred चल रहा है। तो थाउजेंड परसेंट का प्रॉफिट इसमें पिछले दो सालों में दिखा है और भी इसमें पोटेंशियल है और भी इसके प्रॉफिट बढ़ रहे हैं। वॉल्यूम भी अच्छा खासा ट्रेड हो रहा है। पब्लिक वोट की बात करें तो एटी थ्री परसेंट लोग बाय की तरफ है, नाइन परसेंट सेल की तरफ है, सिक्स परसेंट होल्ड की तरफ है। इससे भी यही पता चलता है पब्लिक वोट जो है बाय की तरफ ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है बाय की तरफ वोट कर रहे हैं। एटी परसेंट से ज़्यादा लोग जो है वो बाय की तरफ वोट कर रहे हैं। तो ये भी अच्छी बात है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग बाय की तरफ वोट कर रहे हैं। इसी के साथ इसका जो पास्ट है बहुत ही बढ़िया पास्ट है। थाउजेंड परसेंट का रिटर्न दो साल में, मतलब सालाना रिटर्न जो है फाइव हंड्रेड परसेंट का रिटर्न कंपनी ने दिया है। तो फ्यूचर में भी क्या ये इतना ग्रोथ हो सकता है? तो हाँ हो सकता है, क्योंकि फंडामेंटली कंपनी और भी अच्छा खासा परफॉर्म करती जा रही है। आर सी आर बढ़ता जा रहा है, प्रॉफिट बढ़ता जा रहा है, इनकी सेल्स से वो भी बढ़ती जा रही है। तो उसके हिसाब से इसके प्रॉफिट जो है और भी आगे जा सकते हैं। तो कहाँ तक जा सकते हैं वो भी हम देख लेते हैं। तो फर्स्ट इसका जो रेजिस्टेंस आएगा वो थ्री थाउजेंड का आएगा, ये स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस होगा। बीच में भी रेजिस्टेंस आ सकते हैं। तो ऊपर की तरफ अगर हम देखें तो थ्री थाउजेंड का इसका जो लॉन्ग टर्म टारगेट बनता हुआ मुझे दिख रहा है।
तो 25 परसेंट का जो इसका टारगेट आता हुआ हमें दिख सकता है, जल्द से जल्द आ सकता है ये टारगेट अगले कुछ महीनों में। अगर इसका शॉर्ट टर्म में देखें, हम शॉर्ट टर्म में ये शेयर अभी क्या कर रहा है वो भी देख लेते हैं। तो नीचे की तरफ अगर हम देखें तो ये शेयर अभी नीचे के लेवल पे वर्क कर रहा है। तो नीचे के लेवल पे देखें तो 2300 का ही इसको सपोर्ट मिल रहा है, अच्छा खासा सपोर्ट इसका 2300 का है। ऊपर की तरफ देखें तो छोटा सा रेजिस्टेंस भी आ रहा है जो ये अभी फेस कर रहा है। तो फेस जो कर रहा है वो 2500 का है। तो यहाँ से ये शेयर ऊपर की तरफ अगर जाता है तो 2500 को इसको ब्रेक करना पड़ेगा और नीचे की तरफ ये 2314 रुपीज़ का ये जो शेयर सपोर्ट ले सकता है, ऐसा मुझे लग रहा है। तो ओवरऑल शेयर में टेक्निकली भी ज़्यादा लॉस होने के चांसेस बहुत।